नमस्ते अग्रेंट्स वेडियो में आज हम परानी हमारे पास वायर्स रहती है कभी कभी कुछ उनके चोटे पार्ट्स बच जाते हैं जब हम यूज करते हैं बहुत सारे टुपड़े होते हैं उनका को यूज नहीं समझना आता हूँ ऐसी पड़े रहते हैं या आप उन्हें तो यह बलब होलडर जो है और यह जैसे आप देखें यह ऐसे वायर्स की आपके पाद इतने बड़े 6-8-10-10 नहीं के तुपड़े होंगे और आप इनका बहुत सारे टुपड़े होंगे जिनको जो यूज लेस्ली नहीं पड़े होंगे जो आप इन्हें यूज कर सकते है बहुती अच्छे तरीके से एक decoration light बना सकते हैं अगर आप इस तरह के आपके घरवे holders हैं इस तरह की wires हैं और तो आपको simply से खोल करके आपको यहां से इन दोनों तारों को जोड़ना है यह parallel connection करना है इनका ताकि इन सब जो आपकी लड़ी बनेगी वो सब के अंदर same voltage मिले उन आप इसको इसमें डालके tight कर देंगे similarly आप दूसरी वायर भी लगा दीजे इस तरह से आप देखेंगे कि आप आप इसको बंद कर देंगे वायर को निकालने के बाद और इसी तरह से आप अपने एक के बाद एक second आप holder यहां लगा लेंगे तो इस तरह से आप एक आठ या दस इंच की gap पे लगा लीजे फिर उसके बाद एक और लगा लीजे आपके बस जितने holders हैं या जितने आप नंबी आपनी लड़ी बनाना चाहते हैं उस आप से दस पंदरा या सोला आप से holder ले ले लिजे रैसे टुकुड़े ले ले लिजे वायर के कोई ले भी किस ताइब कलर के आप क्या सोल सकते हैं वह आप यूटलाइज कर लीजे तो आपकी एक लड़ी बन जाएगी जो मैं भी आपको दिखाता हूँ जैसे हमने प्रिपेर करी हैं और वह बहुत ही कुपसूरत उसमें आप आप क्योंकि आजकल तो LED बल्प्स भी आते हैं I hope you will like the video please share it तो मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमने उसकी LED तयार के लिए वो कैसे लग रही है वि Сब्सकि खेखाभ एंद्ध के फरेंक्षा देखे व्रेंट्स यहां पर यह वायर का कनेक्शन है इससमें एक-ब्धिया-दो मिट्र किया वायर लगाकर यहां सी अपका कनेक्षन शुरू परेंगे वह पहले उल्डर में आईगा और वालोप में जाएगा और इस सब पैडल कनेक्शन में है तो इन सब को बराबर वोल्टेज मिल रही है और आप इसके जब आउन करेंगे तो आपको इसमें इस वाली वायर से पावर देनी है और यह आपकी डेकोरेशन के लिए लाइप नहीं आप जाएगी